Hello students, welcome back to PrepON. We are doing revision of Indian history. पिछले लेक्चर में हम लोगों ने स्वदेशी मूवमेंट किया था, अब उससे आगे बढ़ते हैं। स्वदेशी मूवमेंट के बाद 1908 से 1914 तक का समय था जब कुछ इवेंट्स हुए, जैसे कि मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स पास हुआ, जिसे इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 कह देते हैं, जिसमें मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट्स मिला और रिफॉर्म 10 साल में आया करेंगे ऐसा बताया गया। साथ साथ 1911 में दिल्ली दरबार होता है। जॉर्ज फिफ्थ ने अनाउंस किया है दिल्ली में कि बंगाल विभाजन रद्द किया जाता है, partition of Bengal is revoked. East West Bengal को मिलाया जाता है, बिहार उड़ीसा को अलग प्रांत बनाया जाता है। साथ साथ कैपिटल दिल्ली ट्रांसफर हो जाती है और फिर एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर नई दिल्ली का निर्माण करने लगते हैं। Parliament house, assembly building, India Gate और फिर कनॉट प्लेस का मार्केट भी एक रॉबर्ट रसेल नाम के व्यक्ति ने बनाया है, डिजाइन किया था, नॉट एडविन लुटियंस। अब आगे चलते हैं। 1914 में तिलक वापस आ चुके हैं और Tilak wanted to have re entry back into the Congress, but it that was not to be initially as Gokhale and Firoz Shah Mehta never wanted Tilak to be part of Congress. Again, they being staunch moderate. Tilak वापस आ गए हैं, but by this time Annie Besant, who used to run Theosophical Society, she had become part of Congress and she proposed that we should launch Home Rule Movement as was going on in Ireland. She was from Ireland. जैसे आयरलैंड में एक होम रूल मूवमेंट चल रहा है वैसा हम भारत में चलाते हैं, लेकिन उस समय की जो कांग्रेस की लीडरशिप है वो किसी मूवमेंट के लिए तैयार नहीं है। एनीवे, 1915 में हालात कुछ ऐसे होते हैं कि तिलक फाइनली कांग्रेस में आ ही जाते हैं। क्वेश्चन आ जाता है कि तिलक की री एंट्री किसकी वजह से हुई, तो आप एनी बेसेंट की वजह से ही तिलक और एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को कांग्रेस में री एंट्री मिल जाती है। 1916 में एक सेशन होता है। 1916 का सेशन इंपॉर्टेंट इसलिए हो गया क्योंकि 1907 के बाद पहली बार 10 साल बाद कांग्रेस के दोनों दल साथ बैठते हैं, इसलिए कभी-कभी इसके अध्यक्ष को पूछ लेते हैं, अंबिका चरण मजूमदार। मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट साथ बैठे। अब वो जो विचारधारा है मॉडरेट्स है एक्सट्रीमिस्ट है वो सब खत्म हो गई है, एक कांग्रेस है। और यहीं पर मुस्लिम लीग भी अपना सेशन लखनऊ में इस साल करती है 1916 में। लीग में 1913 में जिन्ना ने ज्वाइन कर लिया था। मैंने आपको बताया Jinnah was secretary to the Dada to Dadabhai Naoroji and he appeared in Calcutta session in 1906 presided by Dadabhai Naoroji. 1913 में Jinnah had become part of Congress, Muslim League, he was also part of Congress.
तो यहाँ पर एक लखनऊ पैक्ट साइन होता है जहाँ पर मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों मिलकर फैसला करते हैं, हम दोनों मिलकर एक कॉमन एम के लिए काम करेंगे, एक दूसरे के काउंटर काम नहीं करेंगे। इस दोनों पार्टियों के फैसले को कांग्रेस लीग पैक्ट या मुस्लिम लीग या लखनऊ पैक्ट कह देते हैं, ये साइन होता है। तो 1916 का ये सेशन, लखनऊ सेशन, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। अब शुरू होता है अगला मूवमेंट जिसे होम रूल मूवमेंट कह देते हैं। 1916 में कांग्रेस तो राजी नहीं है, बट एनी बेसेंट और तिलक दोनों मिलकर इस मूवमेंट को शुरू करते हैं। और कैसे शुरू करेंगे? पूरे भारत में बनाई जाएँगी होम रूल लीग्स, उनके मेंबर भर्ती किए जाएँगे, पूरे भारत में ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस बनेंगे जिन्हें होम रूल लीग कहते हैं, और लोगों को जोड़ेंगे और पीसफुली पूरे भारत में मुहिम चलाएँगे कि होम रूल हमारा उद्देश्य है, हम पीसफुली इसकी डिमांड करते हैं। लाइब्रेरीज बनाई जाएँगी, लिटरेचर बांटा जाएगा, पैम्फलेट बांटे जाएँगे, रीडिंग रूम्स बनाए जाएँगे, लेक्चरिंग की जाएगी, ताकि लोग एजुकेट हो, मोटिवेट हो, आगे आए और फ्रीडम स्ट्रगल का मास बेसिस स्ट्रेंथन करें। इस ये सोचकर एक मूवमेंट चलाया गया। दो होम रूल लीग बनती हैं बड़ी बड़ी भारत में। तिलक की लीग का हेडक्वार्टर्स पूना हुआ करता था। तिलक की लीग के मेंबर्स काम करेंगे महाराष्ट्र, कर्नाटक, सेंट्रल प्रोविंसेस मतलब Madras and I mean Madhya Pradesh and Berar में, और बेसेंट वो बाकी के भारत में काम करेंगी। <clears throat> तिलक के दो अखबार बड़े फेमस हो जाते हैं, केसरी और मराठा। अंग्रेजी में आता है केसरी और मराठा, केसरी मराठी में आता है, मराठा अंग्रेजी में आता है, दो उनके अखबार हैं। इसके जरिए तिलक अपनी बात कहा करते थे। उधर एनी बेसेंट का अखबार कॉमनवेल बड़ा ही फेमस था, एक न्यू इंडिया भी था। इनके थ्रू ये अपने कंपेन को आगे चलाते हैं। किसकी लीग में ज्यादा इंपॉर्टेंट लोग शामिल हुए थे? तो आप जब भी ये क्वेश्चन आए आप तिलक में बेसेंट की लीग लगाइएगा, Surendranath Banerjee Jinnah, they join the league of Annie Besant. इसी समय तिलक ने बोला है Swaraj is my birth right, I shall have it. ये मूवमेंट पीसफुली 1916 1917 जून तक चलता रहा, बट एनी पहले तिलक को भी अरेस्ट किया गया है, फिर तिलक को बॉन्ड भरने पर छोड़ दिया गया है। एनी बेसेंट को अरेस्ट किया जाता है तो पूरे भारत में बहुत इसका आंदोलन होता है, प्रोटेस्ट होता है, गवर्नमेंट एनी बेसेंट को छोड़ देती है। प्रोटेस्ट में गांधी जी ने भी भाग लिया है। वैसे पूछा जाए होम रूल मूवमेंट में किसने पार्टिसिपेट नहीं किया तो आप बोल देंगे Gandhi ji did not participate actively even though Gandhi ji was part, part was in India at that time. Peaceful movement चला है तो कुछ ज्यादा हो नहीं पा रहा है। ऐसे में फिर, अ, जो इंग्लैंड है वहां पर जो भारत सचिव है मॉन्टेग्यू, वो अनाउंस करता है हाउस ऑफ कॉमन्स में अगस्त 1917 में। अगस्त 1917 में मॉन्टेग्यू कह देता है कि हम भारतीयों को सेल्फ गवर्नमेंट देने को तैयार हैं, it will be a gradual development. The policy of His Majesty's government is to associate Indians with the task of self government but in a graduated manner. ये ग्रेजुएटेड मैनर में होगी, भारतीयों को, इंडियंस को सेल्फ गवर्नमेंट दी तो जाएगी बट ये ग्रेजुअली दी जाएगी, ये कब दी जाएगी नहीं कह सकते। मतलब सेल्फ गवर्नमेंट देने की बात ये करने लगते हैं और जब ये अनाउंसमेंट हो जाता है, जिसे मॉन्टेग्यू डिक्लेरेशन या अगस्त डिक्लेरेशन भी कह देते हैं, तो एनी बेसेंट थोड़ा सा शांत पड़ गई हैं, उनका स्टांस थोड़ा सा पैसिफाइड हो गया है। वो ये कहने लगती हैं let us सी अंग्रेज क्या देना चाहते हैं, उनका आइडिया देखते हैं सेल्फ गवर्नमेंट का क्या है। कहने का मतलब है एनी बेसेंट अब उतनी एक्टिव नहीं है। उधर तिलक भी इन दिनों भारत से बाहर चले जाते हैं। एक्चुअली हुआ क्या है, इंग्लैंड में एक किताब लिखी गई है, किताब का नाम है इंडियन अनरेस्ट, ऑथर है वैलेंटाइन शिरोल। वैलेंटाइन शिरोल भारत के खिलाफ ही लिखता है। इसने किताब लिखी है, इसमें भारत में असंतोष कहता है, भारत में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उसकी जड़ तिलक हैं। Tilak is father of Indian unrest, वो जनक है, भारत में असंतोष के जनक हैं। जब ये बात कह दी जाती है, तिलक चले जाते हैं इंग्लैंड एक मानहानि का दावा लड़ने, एक डेढ़ साल वहां रहते हैं। तिलक वहां से हार के आते हैं। उधर एनी बेसेंट का स्टांस भी बहुत फीबल हो गया है, डल पड़ गया है। 1921 में तो वो छोड़ ही देती हैं कांग्रेस, और तिलक भी जब वापस आ जाते हैं कुछ समय वो गांधी जी के साथ भी काम करते हैं, बट जब नॉन कॉपरेशन शुरू होने वाला था अगस्त 1920 में, तब उनकी डेथ हो जाती है। इस तरीके से एक्सट्रीमिस्ट फेज एनी बेसेंट के थोड़ा सा इनएक्टिव होने से और तिलक की डेथ से ख़त्म हो जाता है और होम रूल मूवमेंट इस फेज का आखिरी मूवमेंट हो जाता है। होम रूल मूवमेंट की खास बात यह रही कि इसने एक वर्कर्स का कैडर तैयार कर दिया जो गांधीयन मूवमेंट्स का पार्ट बन जाएगा। ये इंपॉर्टेंट बात हो गई थी। अब बात करते हैं गांधीयन फेज की। गांधीयन फेज 1918 से सैंतालीस तक थर्ड फेज माना जाता है। वो फेज जहां गांधी जी एक्टिव हैं, बट गांधी जी के साथ a large number of leaders are also part of this particular phase. Gandhi ji के बारे में बात करें तो गांधी जी अठारह सौ तिरानवे में साउथ अफ्रीका गए हैं, एक एडवोकेट के तौर पे गए हैं, एक बिजनेसमैन दादा अब्दुल्ला के लिए वहां पर गए हैं, साल भर के लिए गए थे, बट वहां पर कुछ ऐसे हालात हैं कि वहां के लोगों के कहने पे वो वहां रुक जाते हैं और 1915 में वापस आते हैं। जनवरी 9 को वो आए थे, तो इसलिए जनवरी 9 को मनाया जाता है एनआरआई दिवस। ये 2003 से भारत सरकार ने इसे मनाना शुरू किया है एनआरआई दिवस, क्योंकि जनवरी 9 को गांधी जी 1915 में वापस आए थे। इससे पहले अगर कभी एग्जाम में आ जाए गांधी जी ने पहली बार कांग्रेस सेशन में भाग कब लिया था, तो 1915 मत लगाइएगा, 1901 में ऐसा हुआ था। गांधी जी स्पेशली आए हैं उन्हें पता लगा है कांग्रेस काम कर रही है भारत में, गोखले ने इनवाइट किया है, गांधी जी आए हैं और पहली बार कांग्रेस के कलकत्ता सेशन में उन्होंने पार्टिसिपेट किया है। गोखले को वो अपना पॉलिटिकल गुरु भी मानते हैं, गोखले उनके मेंटोर हैं। जब गांधी जी आए थे तब गोखले जिंदा थे, 1915 में गोखले की डेथ भी हो जाती है। गोखले ने बोला है कि आप काफ़ी दिनों बाद भारत आए हैं, आपको यहाँ के हालातों के बारे में नहीं पता है, तो you should go here and there and find out what problems are there, what kind of support people expect from you, so do not jump into the wagon right now. पहले समझिए प्रॉब्लम्स क्या है, फिर अपना रास्ता बनाइएगा। तो गांधी जी उन्हीं के कहने पे काम कर रहे हैं और कोई भी एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं कर रहे हैं, एक्सेप्ट that कि उन्होंने एनी बेसेंट के अरेस्टेशन को थोड़ा सा प्रोटेस्ट किया है। लेकिन 1918 से उन्नीस सौ सत्रह अठारह में उनको तीन लोकल मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है। गांधी जी 1917 में लखनऊ में हैं और तब उनके पास चंपारण बिहार से एक किसान आता है राजकुमार शुक्ला। तो उनका जो पहला मूवमेंट था भारत में वो चंपारण सत्याग्रह हो जाता है। राजकुमार शुक्ला अपनी प्रॉब्लम लेके आता है, वो कहता है चंपारण के किसान नील की खेती की समस्या से पीड़ित हैं, जिसे वो तिनकठिया सिस्टम कहते हैं। इसमें एक काठी के तीसरे हिस्से पर जबरन अंग्रेज भारतीय किसानों से नील की खेती कराते हैं। नील की खेती क्यों कराते हैं? क्योंकि यूरोप की जो इंडस्ट्री है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है और वहाँ पर ये जो नील जाता है ये वहाँ पर ऑर्गेनिक डाई के तौर पे जाता है, कपड़े रंगने के लिए जाता है, इसकी बहुत डिमांड है। इस एक्सपोर्ट से अंग्रेज प्लांटर्स तो बहुत पैसा कमाते हैं, लेकिन इसका फायदा भारतीय किसानों को नहीं होता है। लेकिन एग्रीमेंट हुआ है जिसके तहत इतने हिस्से पर ज़मीन के तो खेती नील की करनी ही करनी है, हर साल करनी है, बार बार करनी है। और प्रॉब्लम यह है कि एक तो नील की खेती से हमको फ़ायदा नहीं है, हम कुछ और क्रॉप्स उगाएं तो फ़ायदा हो जाएगा। दूसरा, ज़मीन की फर्टिलिटी ख़त्म हो जाती है अगर बार बार उस पर नील की खेती की जाए। ये प्रॉब्लम उन्होंने बताई है। तो हम नील की खेती से छुटकारा पाना चाहते हैं। प्रॉब्लम फिलहाल की ये है कि जर्मनी में सिंथेटिक डाई का आविष्कार हो चुका है, केमिकल डाई का आविष्कार हो चुका है, तो भारत का नील का जो एक्सपोर्ट था वो कम पड़ने लगा था, खत्म होने लगा था। जो ब्रिटिश प्लांटर्स हैं जो नील की खेती कराते हैं वो किसानों से कहते हैं एग्रीमेंट से हम बॉन्ड से तब तुम्हें रिहा करेंगे जब तुम जो नुकसान है उसमें भरपाई करोगे और हमको एक्स्ट्रा टैक्सेस दो। जबरन किसानों से एक्स्ट्रा टैक्सेस दिए गए हैं। नील की खेती है सच बहुत बड़ी समस्या है, बट फिलहाल की समस्या ये है हमसे वो पैसे भी लिए गए हैं जो बॉन्ड का पार्ट नहीं है, वरना वो हमको बॉन्ड से आज़ाद नहीं करेंगे। गांधी जी चंपारण पहुंच जाते हैं और गांधी जी के साथ राजेंद्र प्रसाद और जे बी कृपलानी भी साथ होते हैं और वहां पर मिलके शुरू में तो वहां की जो लोकल जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो गांधी जी को मना करते हैं, but finally Gandhi ji stay कर जाते हैं और पूरी इंक्वायरी के बाद बात ये निकल के आती है, सरकार का इंटरवेंशन होता है और ये जो इंडिगो की कल्टीवेशन है ये बंद करा दी जाती है।
और वैसे भी अंग्रेज प्लांटर्स तो इंटरेस्टेड थे ही नहीं क्योंकि एक्सपोर्ट यूजफुल रहा नहीं, बट वो जितना नुकसान की भरपाई करना चाहते थे वो कर, वो कोशिश कर रहे थे और कुछ पैसा जो एक्स्ट्रा था वो वापस दिलवा दिया गया है। ये गांधी जी का पहला मूवमेंट था जो इंडिगो कल्टीवेशन, इंडिगो नील होती है जिससे कप, सफ़ेद कपड़ों में लगाई जाती है, जो उसकी रेडिएशन है वो बढ़ जाती है, उससे जो रिफ्लेक्शन है वो बढ़ जाता है तो कपड़ा ज़्यादा सफ़ेद दिखता है। इंडिगो कल्टीवेशन खत्म हो जाती है। इससे पहले आपको ये भी याद रखना होगा कि बंगाल में 1860 में इंडिगो रिवोल्ट्स हुए थे, इंडिगो राइट्स हुए थे, ये बंगाल में हुए थे 1960 में, ये 1917 की बात है ये वाली। तब दीन बंधु मित्रा ने एक किताब लिखी थी नील दर्पण। याद रखनी है, नील दर्पण का संबंध बंगाल में नील की समस्या से है, बिहार की समस्या से नहीं है। बंगाल में पहले ही खत्म हो चुका था, जब बंगाल में खत्म हुआ तो ये बिहार साइड में आ गए थे। इसको लिखा था दीन बंधु मित्र ने नील दर्पण, ये इसे ब्लू मिरर कह देते हैं। माइकल मधुसूदन दत्त ने इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया था नील दर्पण का, जो लिखी थी दीन बंधु मित्र ने। तो ये नील की खेती से संबंधित किताब है, but it was in related to Bengal, indigo riots जो वहां पर हुए थे। This is one particular thing, पहला मूवमेंट गांधी जी का। अगला मूवमेंट होता है अहमदाबाद मिल्स स्ट्राइक 1918 में। फेमिन पड़ा है, अकाल पड़ा है गुजरात में, और ऐसे में जो कॉटन मिल के वर्कर्स हैं वो जाने लगते हैं क्योंकि प्लेग फैल गया है। चूहों से एक बीमारी फैलती थी, एपिडेमिक फैलता था प्लेग, इंसिडेंस इसका अहमदाबाद में ज़्यादा है। कॉटन मिल वर्कर्स वहां पर इस बीमारी के फैलने के डर से जाने लगते हैं, तो मिल मालिक जो कॉटन मिल ओनर्स हैं, बहुत सारी कॉटन मिल्स हैं और यहाँ की जो लड़ाई है ये भारतीयों से ही है, वो गुजराती मर्चेंट्स हैं, वही मिल के मालिक हैं। वो देखते हैं कि जब एक्सोडस हो रहा है, यहाँ से मजदूर जाने लगे हैं, मिलें बंद हो जाएंगी, तो वो कहते हैं हम तुमको 70% ज़्यादा सैलरी देंगे, रुक जाओ और बाकी हालात भी देख लेंगे। 70% एक्स्ट्रा सैलरी दी गई थी वर्कर्स को रोकने के लिए, इसे प्लेग बोनस कहते हैं। This is called plague bonus. जैसे अभी इस सभी जो पेंडेमिक पड़ा था, बहुत से मजदूरों को रोकने की कोशिश की गई कि आपको थोड़ा ज़्यादा सहूलियतें दे देंगे, पैसे दे देंगे, आप मत जाइए घर, ऐसा कुछ उस समय हुआ था, बट वो एपिडेमिक था, एक एरिया विशेष में हुआ था। लेकिन जल्दी ही ये फेमिन कंडीशंस खत्म हो जाती हैं और जब खत्म हो जाती है तो मिल मालिक इस जो ये वो है वापस ले लेते हैं, प्लेग बोनस वापस ले लेते हैं। तो लोग डिमांड करते हैं वर्कर्स की, वर्ल्ड वॉर की वजह से शॉर्टेजेस बहुत हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी जिसको ग्रेट वॉर भी कह देते हैं, फर्स्ट वॉर को, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को ग्रेट वॉर भी कह देते हैं। बहुत सारी शॉर्टेजेस है, महंगाई बहुत ज़्यादा है। ऑब्वियसली जब भी वॉर होती है गवर्नमेंट का सारा पैसा डिफेंस परचेजेज में, सोल्जर्स की खुराकों में, वेपन्स खरीदने में चला जाता है, तो डेवलपमेंटल कार्य, सर्वाइवल कार्य रुक जाते हैं, उनके लिए कम हो जाता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट भी कम हो जाता है, जो जो ट्रांसपोर्टेशन है वो सब वॉर संबंधित चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने में लग जाता है। ऐसे में कई बार शॉर्टेजेस हो जाती हैं, उससे महँगाई हो जाती है, डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है। ऐसा ही कुछ उस समय हो रहा था। ऐसे में वर्कर्स कहते हैं कि सत्तर परसेंट तो नहीं, लेकिन पचास परसेंट सैलरी तो बढ़ के मिलनी ही चाहिए, अब ओरिजिनल सैलरी में काम नहीं चलेगा। मिल मालिक कहते हैं कि जो ओरिजिनल सैलरी वो टेम्प्रेरी मेजर था, प्लेग की वजह से दिया गया था, प्लेग खत्म है तो आपको वापस सेम सैलरी पे लाया जाता है। अब ये लड़ाई गुजराती मर्चेंट्स और mill owners, cotton mill workers के बीच में है। अहमदाबाद कॉटन मिल्स, जिसे मानचेस्टर ऑफ ईस्ट भी कह देते हैं, कानपुर को ओरिजिनली कहते थे मानचेस्टर ऑफ ईस्ट, यहाँ कॉटन और वूल्स मिल्स बहुत ज़्यादा कानपुर में होती हैं, ऐसे ही अहमदाबाद है। अल्टीमेटली इन दोनों के बीच में लड़ाई है। गांधी जी इंटरवीन करते हैं, वर्कर्स के सपोर्ट में हंगर स्ट्राइक भी कर देते हैं। और जो अहमदाबाद में स्ट्राइक हुई है, इस ये गांधी जी की पहली हंगर स्ट्राइक है भारत में, आगे चल के बहुत सारी करेंगे। यहाँ पर फिर अल्टीमेटली ट्रिब्यूनल के इशू चली जाती है, लेबर कोर्ट चली जाती है। लेबर कोर्ट कहती है इन्फ्लेशन दर के अनुसार 35% बढ़े हुए वेजेस देने पड़ेंगे वर्कर्स को, तो वर्कर्स को यहाँ पर 50% तो नहीं, 70% तो नहीं, बट 35% बढ़ी हुई सैलरी मिल जाती है। यहाँ पर कॉटन मिल वर्कर्स के लिए बात की गई थी। ये गांधी जी का अगला मूवमेंट था। तीसरा जो मूवमेंट है वो हो जाता है गुजरात में ही खेड़ा सत्याग्रह। गुजरात में शुरू होता है खेड़ा सत्याग्रह, ये भी गुजरात में है। इसे शुरू कर दिया था एक लोकल लीडर मोहनलाल पांड्या ने। क्या इशू है? वही फेमिन की इशू है। फेमिन की इशू का मतलब है कि यहाँ पर अकाल की वजह से हालात बिगड़े हैं और क्रॉप लॉसेज हुए हैं। जो किसान का प्रोडक्शन है क्रॉप्स का वो डाउन चला गया है, कम हो गई है खेती। कम जब किसान की खेती होती है तो किसान के जो लगान वगैरह है, पैसा वगैरह माफ़ हो जाता है। वही किसानों ने डिमांड की है हमारा रेवेन्यू रेमिट कर दिया जाए, माफ़ कर दिया जाए हमें, हम नहीं दे पाएंगे, इतनी खेती नहीं हुई है। जब किसानों ने गुजरात के खेड़ा क्षेत्र की ये कहा है कि हम पैसा नहीं दे पाएंगे, तो सरकार ने बोला है ऐसी स्थिति के लिए हमारे पास फेमिन कोड है, एक कानून है जिसे फेमिन कोड कहते हैं। वो कहता है कि अगर आपका जो क्रॉप प्रोडक्शन है वो 25% से कम चला जाए, जितना होता है उसके 25% से कम चला जाए, तो कानून हमको अलाउ करता है आपका रेवेन्यू माफ करने के लिए। लेकिन हमारे रिकॉर्ड्स कहते हैं कि रेवेन्यू क्रॉप्स कम तो हुई हैं बट कहीं भी 25% से कम नहीं है। ऐसा होता है तो आ, हम देते हैं, तो वो हमारा लॉ एप्लीकेबल नहीं है तो आपको पैसा देना पड़ेगा। ऐसे में फिर किसान कह रहे हैं हमारी खेती खत्म है और सरकार फेमिन कोड का हवाला दे रही है। ऐसे में फिर वल्लभ भाई पटेल भी आगे आए हैं, गांधी जी भी आगे चल के आ जाते हैं। गांधी जी भी मतलब सपोर्ट करते हैं पटेल को। इस तरीके से याद रखना है, इसे मोहनलाल पांड्या ने शुरू किया था, गांधी जी पटेल बाद में आते हैं। इस तरीके से यहाँ पर सरकार भी बाद में बातचीत होती है और पता लगाते हैं, उससे पता लगता है बड़े किसानों का नुकसान इतना नहीं हुआ है, लेकिन छोटे किसान वाकई में अफेक्ट हुए हैं फेमिन से।
क्रॉप्स के लॉसेज से। सरकार भी कह देती है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर वगैरह को कि जो बड़े किसान हैं उनसे ले लिया जाए, सारे मार्जिनल किसानों को माफ़ कर दिया जाए। तो इस तरीके से छोटे किसानों का फ़ायदा हुआ, ये भी किसानों की इशू थी। तो गांधी जी की जो तीनों, तीन मूवमेंट थे पहले के, वो किसान मजदूर के मूवमेंट हुआ करते थे, दो किसानों की और एक कॉटन मिल वर्कर्स की। ये दो मूवमेंट है। अब 1919 का साल आ जाता है, वर्ल्ड वॉर खत्म हो चुकी है। वर्ल्ड वॉर के बाद हुआ ये है कि 19 जब गांधी जी आ गए हैं, गांधी जी बहुत फ्रीडम स्ट्रगल को ग्रेजुअली संभाल रहे हैं, लीडरशिप का अभाव है इस समय। ऐसे में 1919 में वायलेंस बहुत बढ़ने लगी थी, रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ बहुत बड़े स्तर पे होने लगी हैं। अंग्रेज़ क्या करते हैं, ऐसे में अपने आप को वो आर्म कर लेते हैं बहुत बड़े कानून से, जिसको <clears throat> सिडनी रॉलेट कमेटी ने बनाया है। दो बिल्स थे, रॉलेट कमेटी ने बनाए हैं, तो इनका नाम रॉलेट कानून पड़ गया है, रॉलेट बिल्स पड़ गया है। एक बिल पास हो गया है पार्लियामेंट में, दूसरा पास नहीं हुआ है। लेकिन जो पास हुआ है उसके अनुसार पर्पज ये था कि जो रिवॉल्यूशनरीज हैं इनको दमन किया जाए, ये अंग्रेजी राज को, ब्रिटिश राज को चैलेंज कर रहे हैं, वायलेंस करते हैं। तो इसमें यह था कि जो रॉलेट कानून के तहत अरेस्ट किया जाएगा उसको कोर्ट में उपस्थित होने की अनुमति नहीं है, स्पेशल कोर्ट द्वारा उसको अरेस्ट किया जाएगा और दो साल तक उसको डिटेंशन में रखा जाएगा। जैसे हमारे डिटेंशन लॉज वगैरह होते हैं, टाडा पोटा था, यूएपीए वगैरह, ऐसे बहुत सारे लॉज हैं जिसके तहत नहीं बेल मिलती है, दो साल तक अर्जी भी नहीं ली जाएगी। ऐसा ही कुछ कड़ा कानून था वो, जिसके बारे में कह देते हैं नो अपील, नो वकील, नो दलील। तो ये पास हो जाता है। अंग्रेजों का पर्पस था कि ये जो रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी है इसको कंट्रोल कर ले। भारतीय कहते हैं अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो हम रेगुलर लॉ जो है, रेगुलर लॉ हमको अलाउ करता है कि हम कोर्ट के सामने उपस्थित हो जाएं, आपका कानून हमको कोर्ट के सामने जाने की अनुमति नहीं देता है, इसलिए कानून मानने योग्य नहीं है, हमारी सिविल लिबर्टीज को सप्रेस किया जा रहा है। गांधी जी कहते हैं कि ये रेगुलर कानून के तहत तो हम अरेस्ट हो सकते हैं, पर ये जो कानून है ये, ये कानून सही नहीं है, लिबर्टीज को ये सप्रेस करता है, हेबियस कॉर्पस को सप्रेस करता है। जब सरकार कुछ बात नहीं मानती है तो Gandhi ji all India strike की कॉल दे देते हैं और मार्च के आखिरी हफ्ते में ये ऑल इंडिया स्ट्राइक होनी है, रॉलेट कानून के खिलाफ पूरे भारत में स्ट्राइक की बात गांधी जी कह देते हैं। गांधी जी ने मूवमेंट शुरू तो कर दिया है, बट स्ट्राइक कैसे होनी है वो नहीं संभाल पाए हैं इसको। कहीं तो मार्च के लास्ट वीक में होती है, कहीं अप्रैल के पहले वीक में होती है। और गांधी जी ने इवन दो बोला है movement has to be a non violent one, it is satyagraha, लेकिन लोग नहीं इसको समझ पाए हैं सत्याग्रह क्या है। और पूरे भारत में जगह जगह वॉयलेंस हुई है। सबसे ज़्यादा वॉयलेंस तो पंजाब में होती है पहले हफ्ते में, और अप्रैल 10 को जब ये ज़्यादा बढ़ जाती है, जब पंजाब के दो नेता सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल अरेस्ट कर लिए जाते हैं अमृतसर शहर में। ऐसा होता है तो हालात बिगड़ते हैं, तो सरकार जनरल डायर को भेज देती है। अप्रैल 11 को अमृतसर शहर दे दिया गया है जनरल डायर को, वो वहां पर कर्फ्यू इम्पोज कर देता है।
तेरह अप्रैल को जलियांवाला बाग हो जाता है। बैसाखी का फेस्टिवल है पंजाब का। जलियांवाला बाग गोल्डन टेम्पल से लगा हुआ है अमृतसर में। वहाँ पर <clears throat> कर्फ्यू वगैरह जैसी चीज़ें बहुत गाँव वालों को, रूरल मासेस को नहीं पता है। मेले वेले लगे हुए हैं, वो वहाँ पहुँच जाते हैं। जब पता लगता है कि अमृतसर इस जलियांवाला बाग में कोई संबोधन चल रहा है और लोगों को संबोधित कर रहा है कोई नेता हंसराज नाम का, तो वहाँ पर भीड़ बढ़ने लगती है। जब पता लगता है डायर को कि कर्फ्यू के बावजूद भी लोग इकट्ठे हो रहे हैं, तो डायर वहाँ अपनी प्लाटून लेके पहुँच जाता है और जो उसकी व्हीकल है जब वो एंटर नहीं कर पा रही है, जलियांवाला बाग में छोटा सा पैसेज है एंटर करने के लिए, चारों तरफ बिल्डिंग्स बनी हुई है, मकान बने हुए हैं, एक समझ लीजिए एक तरीके से घिरा हुआ एक पार्क है छोटा सा। अब वहाँ पर काफ़ी कंस्ट्रक्शन हो गया है, उसका तो सूरत ही चेंज कर दी है सरकार ने। उस समय ऐसा नहीं था, तो फिर वो अपनी प्लाटून को वहाँ खड़ा करके सीधे फायरिंग करवा देता है, लोगों को कोई वार्निंग भी नहीं देता है। और ऐसे में 15-20 मिनट लगातार फायरिंग होती है और कांग्रेस के अनुसार, कांग्रेस की जो कमेटी थी उसके अनुसार 1500 लोग मारे गए हैं, लेकिन सरकार का आंकड़ा कुछ 389 पीपल होता है। और इसके बाद वायलेंस पंजाब में और बढ़ने लगती है। जितनी ज़्यादा वायलेंस बढ़ती है उतना ज़्यादा ही <clears throat> सरकार दमन करने लगती है। ऐसे हालातों में गांधी जी 18 अप्रैल को विड्रॉ कर लेते हैं रॉलेट सत्याग्रह। वो कहते हैं कि अगर इन्हीं हालातों में ये सत्याग्रह चलता रहा और ज़्यादा वायलेंस होगी, सरकार भी और ज़्यादा जलियांवाला बाग कर देगी, इसलिए वापस ले लेते हैं। और इस मूवमेंट के लिए कहते हैं इसको लॉन्च करना मेरी सबसे बड़ी भूल थी भाई। Launching Rowlatt I have committed a mistake of Himalayan magnitude. मतलब वो कह रहे हैं कि मूवमेंट को विड्रॉ तो कर लिया, विड्रॉ करने को नहीं, भूल कह रहे हैं लॉन्च करने को। वो कहते हैं ये मेरी गलती है, मैं लोगों को नहीं सिखा पाया कैसे किया जाता है सत्याग्रह, तो इसको हिमालयन ब्लंडर कहते हैं। फिर फोर्स किया जाता है भारत सरकार को, मतलब अंग्रेजी सरकार को, इसकी आप इंक्वायरी कराइए। और फिर हंटर कमेटी जो है फॉर्म करती है गवर्नमेंट। एक हंटर कमीशन था, वो प्राइमरी एजुकेशन पे अठारह सौ बयासी में बना था रिपन के समय। ये हंटर कमेटी है। हंटर कमेटी वो कमेटी थी जो गवर्नमेंट ने अपॉइंट की थी to inquire into the Jallianwala Bagh massacre. Hunter committee की रिपोर्ट 1920 मई में आ जाती है, जिसमें डायर को क्राउन की जॉब से निकाल दिया जाता है और की सजा नहीं दी जाती है। ये एक वजह बनती है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की। मई के महीने तक आते आते इसी समय रविन्द्रनाथ टैगोर, जिनको नाइटहुड या सर की उपाधि मिली थी, 1913 में उनको नोबेल भी मिला था लिटरेचर के लिए, गीतांजलि काव्य के लिए, ऐसे ही उनको अंग्रेजों ने भी सर की अपना सबसे सर्वोच्च सिविल सम्मान दिया था। वापस कर देते हैं, कहते हैं ये बैज ऑफ शेम है, बैज ऑफ ऑनर मेरे लिए नहीं है। गांधी जी भी अपने कुछ मेडल्स वगैरह वापस करते हैं। तो ये रॉलेट सत्याग्रह गांधी जी का पहला ऑल इंडिया मूवमेंट था। उनका पहला मूवमेंट भारत में चंपारण सत्याग्रह था और पहला all India movement Champaran all Rowlatt movement satyagraha हो जाता है। तो that was Rowlatt सत्याग्रह जो गांधी जी का मूवमेंट था। इस तरीके से ये मूवमेंट खत्म हो जाता है। साल एक इशू और डेवलप होती है 1919 में, खिलाफत मूवमेंट। वर्ल्ड वॉर वन खत्म हो गई है और जर्मनी, टर्की वगैरह पर जो हार गए हैं देश, इनके ऊपर विनिंग नेशंस इंग्लैंड, फ्रांस वगैरह ट्रीटी थोप रहे हैं। ये हारे हैं तो इनके ऊपर ट्रीटी थोपी जाएगी। तो खिलाफत मूवमेंट शुरू होता है। खिलाफत क्या है? खिलाफत जहां पर कैलिफ मतलब खलीफा रूल करता है उसे खली खिलाफत कहते हैं। खिलाफत का मतलब किंगडम ऑफ खलीफा। खलीफा कौन होता है? जो मुस्लिम्स के होली प्लेसेस होते हैं, उनका जो पॉलिटिकल रूलर होता है उसे खलीफा की उपाधि मेडिवल मुस्लिम वर्ल्ड में दी जाती थी, जिसे कैलिफ कहते थे अंग्रेजी में, हिंदी में खलीफा, अदरवाइज खलीफा कहते हैं। तो खलीफा उस समय टर्की का शासक के पास खलीफा का पद था। तो टर्की जर्मनी के साथ लड़ा है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, जर्मनी की साइड में था, ये सब हार गए हैं। तो ये विनिंग नेशन से कहते हैं कि खलीफा ने जो जो एरिया, मतलब टर्की ने जो जो जर्मनी के मदद से एरिया जीते हैं वो सब वापस ले जाएंगे और खिलाफत को डिसॉल्व कर दिया जाएगा, कैलिफेट डिसॉल्व हो जाएगी। अब ये तो इंटरनेशनल इशू थी, लेकिन ऑल इंडिया भारत में जो इंडियन मुस्लिम्स हैं वो कहते हैं खलीफा हमारा होली हेड है, वो हमारा स्पिरिचुअल हेड है। सारे मुस्लिम्स उस व्यक्ति को अपना खलीफा मानते हैं जो होली प्लेसेस की देखभाल करता है, इसलिए उसके साथ उचित व्यवहार किया जाए, ऐसा चेम्सफोर्ड ने हमको बोला है। चेम्सफोर्ड कौन है? चेम्सफोर्ड वॉइसरॉय है हार्डिंग टू के बाद 1916 से 1921 तक चेम्सफोर्ड रहता है। चेम्सफोर्ड ने बोला था अगर आपका खलीफा हारता है, आपके रिलीजियस सेंटिमेंट्स देखते हुए हम उसके साथ उचित व्यवहार करेंगे, लेकिन अब अपने प्रॉमिस को आप अपकीप कीजिए, हमारे खलीफा का कोई एरिया उससे वापस नहीं लिया जाएगा, ये वो कहने लगते हैं। और इस, इस इशू को फाइट आउट करने के लिए वो एक ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी बनाते हैं 1919 में, जिसमें हसरत मोहानी है, अबुल कलाम आज़ाद हैं, सबसे इंपॉर्टेंट तो अली ब्रदर्स हैं, मोहम्मद अली एंड शौकत अली। गांधी जी भी सपोर्ट कर रहे हैं इस इशू को, ये सोचते हुए हिंदू मुस्लिम ब्रदरहुड बहुत इंपॉर्टेंट है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की सक्सेस के लिए। खिलाफत इशू इस तरह शुरू हो जाती है, मतलब वो अपने खलीफा के लिए राइट ट्रीटमेंट चाहते हैं, मतलब उसका खिलाफत भंग ना की जाए। लेकिन 1920 में टर्की के ऊपर ट्रीटी ऑफ सेवरेस ये लागू हो जाती है, जिसके तहत उसकी खिलाफत डिसॉल्व कर दी गई है, खलीफा से सारे एरियाज वापस ले लिए गए हैं और खिलाफत डिसॉल्व हो गई। जब 1920 में खिलाफत डिसॉल्व ही हो गई है तो प्रॉब्लम हो गई है, मतलब इंडियन मुस्लिम्स की बात नहीं मानी गई। और 1920 मई में ही हंटर कमेटी की रिपोर्ट आ गई। तो ये दो जलियांवाला बाग की रिपोर्ट जिसमें डायर को पनिशमेंट ना देना और ट्रीटी ऑफ सेवरेज जिसमें खलीफा को साथ कोई रियायत नहीं दिखाई गई है, ये दोनों कारण रोल प्ले करते हैं। और खिलाफत कमेटी जून में इलाहाबाद में सेशन करती है और कहती है कि आने वाले अगस्त में हम शुरू कर देंगे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। इस तरीके से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की कॉल खिलाफत कमेटी की तरफ से आई है। गांधी जी जानते हैं खिलाफत कमेटी जो नॉन कोऑपरेशन प्रोग्राम बना रही है वो खिलाफत कमेटी नहीं कर पाएगी, इसलिए गांधी जी एक, और इसी समय तिलक की भी डेथ हो जाती है अगस्त में। तो ऐसे में तिलक की डेथ के बाद सितंबर 1920 में कलकत्ता सेशन होता है। ये सेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर खिलाफत कमेटी के साथ कांग्रेस राजी हो गई है कि अब कांग्रेस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाएगी। स्पेशल सेशन था, लाजपत राय वापस आ गए थे भारत, 10 साल लगभग बाहर रहे हैं और लाजपत राय इसके अध्यक्ष हैं, जिसमें कांग्रेस ने बोला है कि now non cooperation movement will be fought by Congress and Khilafat together, इसलिए इसका नाम पड़ गया था Khilafat and non cooperation movement. इस तरीके से जो कॉल खिलाफत कमेटी से आई थी, बट कांग्रेस खिलाफत कमेटी एक हो गए हैं। जितना बड़ा मूवमेंट है वो खिलाफत कमेटी का स्ट्रेंथ और कैडर कैपेबिलिटी नहीं है इसे चला पाए। कांग्रेस का सपोर्ट बहुत जरूरी है और इसको सिर्फ खलीफा के इशू को हटाकर एक मल्टीपल इशू के साथ ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट बनाकर गांधी जी शुरू कर देते हैं। इस तरीके से शुरू हो जाता है अगला मूवमेंट नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। तो this was another revision video for you for your exam. एक शॉर्ट में बहुत मैंने आपको रिवीजन कराया है। अगले लेक्चर में इसको आगे बढ़ाएंगे, एक दो लेक्चर में खत्म करेंगे रिवीजन। चलिए, thanks a lot for watching this video. अपने कमेंट जरूर दीजिए, आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है। Thank you very much.